यहां से हमारे टागेट रहेंगे 21,480 से लेके 21,440 तक इस यह लिए हम अगर प्राइस होल करके 21,430 के निचे क्लोजिंग देता है तो यहां से अगेन हमें सेलिंग देखने को मिल सकता है यहां से प्राइस 21,250 से लेके 21,180 तक हमें देखने को मिल सकता है लेट ओपन होके अगर के लिए उपर के निकलता है तो यहां पर दो कंडिशन्स होंगे अगर यह 21,680 से रजिस्टन्स लेके वापस नीचे आता है तो हम अगेन इसे सेलिंग के लिए प्लान कर सकते हैं पर अगर यह 21,680 क्रोश कर जाता है और यहां पर इस तरह का प्राइज एक्षन बनाके 21,680 के उपर यहां फिर 21,700 के उपर निकलता है तो यहां पर हम वाइंग के लिए ट्रेट प्लान कर सकते हैं पॉंटेटी यहां पर हम कम रखेंगे और यहां टार्गेस होमारे हो सकते हैं 21,780 से 21,800 तक अगर निक्टी में फिर से आग गेब डाउन ओपनिंग होता है निर अब ओव 21,450 तो यहां से वापस हमें एक फोल देखने को मिल सकता है या तो प्राइज उपर एक बार टच करने जाएगा 21,550 के लेवल को और उसके बाद नीचे आईगा या फिर 10,5 में यहां पर होल करके डाइरेक्ट यहां से 21,430 क्रोज कर जाएगा पर दोनों कंडिशन्स में प्राइज में 21,300 या फिर 250 तक देखने को आरम से मिल सकता है तो इस तरह का अगर कोई कंडिशन होता है तो 21,430 के नीचे किनल क्लोजिंग के बाद हम सेलिंग के लिए ट्रेट प्लान कर सकते है 32,40 पॉइंट अबाद स्टोपलोस रहेगा और टार्गेट यहां पर हम 1,2 या 1,3 तक प्लान कर सकते है अगर निफ्टी डाइरेक्ट 21,680 के उपर कहीं पर उपन होता है तो यहां पर हम बाइंग की साइड एक ट्रेट प्लान कर सकते है बड़ कंडिशन यह होगा कि यहां पर एक बाद यह 21,650 को टेस्ट करने आए उसके बाद जब यह उपर निकलता है तो 21,700 के उपर हम बाइंग की साइड प्लान कर सकते हैं 30-40 point का हमारा stop loss रहेगा target यहां पर हम 1-1 या फिर 1-2 plan कर सकते हैं price अगर इसे area में open हो के direct नीचे आ जाता है 21,630 के नीचे तो यहां पर हम कोई भी trade plan नहीं करेंगे price अगर यहां से नीचे निकल के 21,545 के नीचे close देता है तो हम selling की side trade plan करेंगे यहां फिर अगर यह open निकलता है और 21,700 को वापस cross करता है तो हम buying की side trade plan करेंगे तो चलिए अब देखते हैं bank nifty में हम कौन से layers पे trade plan कर सकते हैं bank nifty flat open हो के 45,980 के नीचे 5 नीचे आ 15 मिट में कोई भी candle close देता है तो उसके नीचे हम selling की side trade plan कर सकते हैं यहां से price हमें 45,600 से लेके 45,480 तक देखने को मिल सकता है फिर अगर price यहां पे थोड़ी दिर hold करके 45,480 का level नीचे के और breakdown करता है तो आगे हमें 45,200, 100 और 45,000 तक price देखने को मिल सकता है flat open हो के अगर यह उपर क्यों निकलता है और 46,380 के आज़ पार से resistance लेके वापस नीचे आता है तो 46,300 के नीचे हम trade plan कर सकते हैं selling की side यहां से हमें 200 से 300 point का move आराम से देखने को मिल सकता है अगर flat open हो के price उपर निकलता है और यहां से सीधा यह 46,480 के उपर cross कर जाता है तो हम wait करेंगे थोला साई से retest करने के लिए एक बार price यह सा retest करके price action बना देता है उसके बाद जब यह 46,500 के उपर निकलता है तो buying की side हम trade plan कर सकते हैं यहां पर हमें आगे price 46,700 से लेके 800 तक देखने को मिल सकता है अगर bank nifty gap down open होता है तो buying की side हम trade ignore करेंगे यहां पर हमें selling की side दो condition में trade करना है यहां तो price उपर यह gap fill करें उसके बाद 45,980 के निचे cross करता है तो यहां से हम selling की side trade plan कर सकते हैं 70 to 80 point stop loss रखके 1 jam 2 हम यहां पर target plan कर सकते हैं यहां फिर price यहां पर hold करके इस area के आसपास 45,480 के निचे cross करता है तो यहां पर हम selling की side trade plan कर सकते हैं यहां पर भी same हमारा जो stop loss है वो 70 to 80 point कर रहेगा पर target यहां पर हम 1 jam 3 tuck arm से plan कर सकते हैं अगर bank nifty gap up open होता है और यहां पर क्यों निकलता है इस तरह का price action बना कि अगर 46,500 के उपर यह cross करता है तो bank की side हम trade plan कर सकते हैं और अगर यह gap up open होता है वापस निचे क्यों रा जाता है तो 45,980 के निचे हम selling की side trade plan कर सकते हैं तो आज के लिए बस इतना ही अगर यह video आपको अच्छा लगता है तो इसे like करना मत बूलिए